हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, सलाम अलैकुम। चलिए फ्रेंड, आज एक लेकर आ गया हूँ एक नया वीडियो बटन मशीन का। इसमें क्या दिक्कत हो रहा है फ्रेंड, देखिए आप, जैसे ये टिच देखिए, हम लोग बोलते हैं इसका देसी भाषा में घाटी घाटी जैसे आ रहा है, क्लियर नहीं आ रहा है, देख देख लीजिएगा आप। ये वाला दिक्कत है बहुत, हम लोग को लगता है कि ये बहुत नॉर्मल प्रॉब्लम है, लेकिन इसमें अच्छों अच्छों का पसीना छूट जाता है फ्रेंड। ये जो बटन मशीन में जो ये घाटी घाटी आता है, बहुत लोग सक्सेसफुल नहीं है। तो इसको क्या क्या टेस्ट करना चाहिए और क्या क्या हमको सावधानी परखना चाहिए और क्या चीज़ टेस्ट करना चाहिए, हम ये ये वीडियो में देखते हैं। पहले तो मशीन का मॉडल नंबर दिखा दीजिए और टीचिंग करके भी दिखा देंगे हम। ये देखिए, थ्रेड जंपिंग का भी प्रॉब्लम हो रहा है। ये देखिए, सिंगल टिच भी आ रहा है। और ये देखिए, इसको बोलते हैं घाटी घाटी और इंग्लिश भाषा में बोलते हैं लूज टिच है। ठीक है, आप ये टेंशन का भी देख लीजिएगा, सिक्सटी फाइव में रखा हुआ है। तो मुझे दिखाओ, तो इसी का ही हम डायग्नोस करेंगे और देखेंगे ये मशीन में क्या दिक्कत है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो में चलते हैं। फोर एम एम की में ये जो फीड प्लेट होता है, इसको हम लूज करके ओपन करके ले लेंगे फ्रेंड। पहले तो देख लेंगे इसका मूवेबल नाइफ का कंडीशन।
किसका फोन बज रहा है इधर, रखो तुम। मोबाइल नाइफ का कंडीशन भी ठीक है फ्रेंड, इसीलिए मैं नहीं दिखा रहा हूँ। अब चलिए फ्रेंड, अभी मेन मुद्दे पे आते हैं। जो घाटी घाटी जो आता है वो जो देखिए ये प्लेट की वजह से आता है। अगर ये प्लेट में थोड़ा भी यहाँ पर आपको पिसर नज़र आ गया, और ये पहला प्लेट है कि लोकल नहीं लगा सकते हैं फ्रेंड, इसको मैं रेकमेंड करता हूँ ओरिजिनली डालिएगा, ठीक है। इसको भी एक बार खोल के देख लेंगे। इसका थोड़ा सा इधर पिसर है फ्रेंड, तो इसको मैं बफिंग करके ले लूँगा, उसके बाद हम डाल के दिखाएंगे। और नेक्स्ट स्टेप, बहुत मेरे भाई अगर ओरिजिनल भी डाल दिया सेटल तो क्या करते हैं, तो ओरिजिनल डाला हुआ है करके उनका मन में कोई शंका नहीं आता है सेटल के वजह से भी। ये देखिए बिल दिखाई दे रहा है, लेकिन ये पक्का ओरिजिनल नहीं है, ये मेड ऑफ है। मेड ऑफ भी काम करता है, लेकिन इसमें भी मुझे थोड़ा सा पिसर नज़र आ रहा है फ्रेंड। इसको भी मैं बफिंग करके ले लूँगा। और चलिए नेक्स्ट स्टेप प्रोसेसिंग में। और ये देखिए फ्रेंड, अगर ये भी अगर ठीक से काम नहीं किया तो आपको ये भी दिक्कत आ सकता है, तो इसको भी हम डायग्नोस करेंगे। ये देखें, ये जो स्क्रू है इसको आके स्लिप हो गया है, तो इसको निकालने का प्रोसेसिंग कैसे करें वो भी दिखाएंगे, ठीक है फ्रेंड। ठीक है, चलिए पहुंच कीजिए।
तो फ्रेंड पहले मैं अक्षा फ्रेम लेके वो जो स्क्रू को कट डाल लूँगा। आप ये क्या ये अक्षा फ्रेम लेके कट डाल रहे करके आप गलत मत समझेगा, इसका निकालने का जुगाड़ यही है फ्रेंड।
अगर दूसरा कुछ उपाय हो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं फ्रेंड। मैं ऐसे ही इसको ओपन करता हूँ। पहले तो मैं कट डाल लूँगा, उसके बाद इसको स्नैप करके निकालने की कोशिश करूँगा फ्रेंड। देखिए स्नैप कर रहा हूँ, लेकिन बहुत टाइट है स्क्रू, तो मैं इसको निकाल के वाइस में डाल के आपको दिखाऊंगा। तो ये मैं निकाल लिया हूँ फ्रेंड, और ये देखिए इसके अंदर से क्या निकला है। इसमें नीडल डाला हुआ है, लेकिन हम ये नीडल डालने वाला काम नहीं करेंगे, क्योंकि एफ सीरीज मशीन में नीडल डालने से उतना परफेक्टली काम नहीं करता है। इसको पिन डालेंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड पहले तो मैं इसको स्नैप करके लूज़ कर लिया हूँ, आप देख सकते हैं ये वीडियो में। तो इसका धीरे धीरे एक आइटम निकालेंगे। देखिए फ्रेंड, इसके अंदर स्प्रिंग है और बहुत डस्ट पार्टिकल जमा हुआ है। तो इसको एक एक करके हम निकालेंगे और देखेंगे इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन फ्रेंड देखिए आप, बहुत डस्ट पार्टिकल जमा हो गया है। तो इसको मैं क्लीन करके ले लूँगा फ्रेंड। उसके पहले ये एलन की का स्क्रू मिलना बहुत मुश्किल है, ऑर्डर करने के बाद मिलेगा। तो फ़िलहाल तो हमारे पास ये नहीं है, तो इसी को ही हम मैं स्लॉट स्क्रू ड्राइवर स्लॉट का एक कट डाल के ले लूँगा फ्रेंड, और इसी को ही टाइट करके आपको बता दूँगा। ये जुगाड़ वाला काम कर रहा है फ्रेंड। तो चलिए इसका फिटिंग का प्रोसेसिंग भी आप देख लीजिएगा। पहले देखिए फ्रेंड, ये जो वॉशर में जो एक कट लगा हुआ है वो पहले लगेगा, उसके बाद बिना कट वाला लगेगा। उसके बाद स्प्रिंग को लेके पहले डाल के देख लेंगे ये करेक्ट वर्क हो रहा है नहीं हो रहा है। उसके बाद ये फिटिंग का प्रोसेसिंग बताऊंगा। ये देखिए फ्रेंड, ये ऐसा आता है इसमें। ये देखिए, देखिए पहले टेंशनर, उसके बाद रबर और उसके बाद होल्डर। ये देखिए फ्रेंड, ये कितना तक रखना चाहिए वो भी मैं बता दूंगा।
अभी ध्यान से वो स्प्रिंग को लेके ये मैं ध्यान से लगाना पड़ेगा फ्रेंड। देख लीजिएगा आप, वर्क हो रहा है, देख लीजिएगा एक बार आप, वर्क हो रहा है। तो इसको टाइट करके ले लूँगा फ्रेंड मैं।
ನಾರ್ಮಲ್ ಡೈಲಾಗ್ ಇದು.
आपके लिए ऐसा वीडियो बनाते रहता हूँ फ्रेंड बहुत मुश्किलों से। आप प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट मिलेगा। और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दीजिए। और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करके ही जाना फ्रेंड, अगर नहीं लगा तो डिसलाइक भी कर लेना। तो अभी मैं ये फिटिंग का प्रोसेसिंग चालू कर रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड, पहले नीडल था, अभी मैं पिन बना के ले लिया हूँ। तो इसी का ही फिटिंग का मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड, उसका फिटिंग का हो गया है। अभी जो बोला था रेस पत्ती, तो इसी का ही मैं फिटिंग का प्रोसेसिंग आपको बताने वाला हूँ। और फ्रेंड इसका नाम सेटल रेस थ्रेड गाइड भी बोलते हैं फ्रेंड, हमारा देसी भाषा में सेटल रेस पत्ती बोल देते हैं। अब देखिएगा फ्रेंड, मैं ये फिटिंग करके ले लिया हूँ। तो इस तरीके से इसको आप सेट कर सकते हैं। आप देख लीजिएगा वीडियो में, क्योंकि मेरे पास अभी फ़िलहाल के लिए कोई लड़का नहीं है तो मैं अपने आप ही ये वीडियो बना रहा हूँ। थोड़ा सा क्लियरेंस नहीं तो उसके लिए सॉरी फ्रेंड।
ನೀವು ಇದು ನೋಡಿಲ್ಲ ನಮ್ದು ಈ ಜಾತ್ರೆ ಯಾವ್ದದು,
उसके बाद मैं ये नीडल प्लेट असेंबली फिट कर लूँगा।
ಹುಸ್ಕೂರ್ ಜಾತ್ರೆ. ಹಾಂ, ಸಖತ್ತಾಗೈತೆ ಅದೂ.
उसके बाद ये फ्लीट प्लेट का फिटिंग का भी काम चालू कर लिया हूँ मैं।
ತಗೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ ಇವಾಗ?
तो फ्रेंड सब कुछ हो गया है। लास्ट अभी सेटल का टाइमिंग रखना है, ये मैं दिखाऊंगा कैसे रखने का सेटल टाइमिंग है, आप भी देख सके रख सकते हो।
पहले तो ड्राइवर सेटिंग कर लेंगे फ्रेंड। ड्राइवर को ज़्यादा टच भी नहीं होना और ज़्यादा गैप भी नहीं रहना। तो फ्रेंड इसका टाइमिंग का ओके हो गया है, टाइमिंग में रखा हुआ हूँ, आप भी देख सकते हैं, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देखिए friend, needle to three M M gap रखिएगा आप। और ये देखिए कैचिंग टाइम और रिवर्स टाइम दोनों भी एक ही जगह एक ही पोजीशन में आना चाहिए एफ सीरीज मशीन में। तो इसके बाद मैं teaching करके भी बताऊंगा आपको, जैसे कि मैं हर बार करता हूँ।
देखिएगा, लाइट डालिए, थोड़ा ऊपर उठाइए, ये चीज़ को और ये चीज़ को कंपैरिजन कीजिए। ओके, अब ये टेंशन पोस्ट का भी देखिए, सिर्फ नाइनटीन रखा हूँ मैं, प्रोग्राम सभी सेम है, सिर्फ नाइनटीन रखा हूँ टेंशन पोस्ट का। और इधर देखिए, ये ये देखिए, ओके ठीक है, इधर आइए बात करके। ओके तो फ्रेंड अभी आपने देखा कि एफ एक्स का मशीन का हम लोग जो लूज स्टिच बोलते हैं इंग्लिश में और हमारा जावा लैंग्वेज में घाटी घाटी जो होता है उसको हम डायग्नोस करके इसको परफेक्टली रेडी कर दिया है। अगर आप भी ऐसा दिक्कत में हैं तो मेरा वीडियो देखिए और मेरे वीडियो पर आए तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को दबा दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में जो भी वीडियो बनाऊँ आपको पहली बार नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो फ्रेंड ऐसे ही मेरे पर प्यार बढ़ते रहिए और मेरा वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कर लीजिए। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye friends.